Hello student, welcome to Ashish classes. बच्चों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं Chapter 5, Chapter 5 और एक्सरसाइज 5.2 को सॉल्व करेंगे Class-10th में, ठीक है। चैप्टर का नाम क्या है, A.P. चैप्टर सॉल्व करेंगे, ठीक है। और हिंदी में इसे क्या बोलते हैं, समांतर श्रेणी, ठीक है। तो आइए हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। आ, हमें सॉल्व क्या करना है, क्वेश्चन को पहले हम पढ़ते हैं। Fill in the blanks in the following table given that A is first term, ठीक, मतलब ए क्या है हमारा first term, D the common difference, D क्या होता है, कॉमन डिफरेंस होता है हमारा, and A N the, A N क्या है, nth term of the A P, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक टेबल हमें गिवन है, ठीक है, ए है यहाँ पे, डी है, एन है, ए एन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर इसी का फर्स्ट देंगे, तो जब फर्स्ट क्वेश्चन उठाएंगे यहाँ का, तो ए क्या है, ए सेवन, ठीक, डी क्या है थ्री, एन क्या है एट, और हमें फाइंड क्या करना है यहाँ पे, ए एन, ए एन फाइंड करना है। तो देखिए फॉर्मूला क्या होता है ए एन फाइंड करने का, A N is equal to A plus N minus one into D, ये पढ़ाया है हमने, ठीक है। फर्स्ट नंबर सॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे। फर्स्ट नंबर में मैं लिख देती हूँ कि हमें गिवन क्या है। बच्चों यहाँ पे हमें गिवन है ए इज इक्वल टू सेवन, ठीक है, और डी इज इक्वल टू कितना बच्चा, थ्री, ठीक, एन इज इक्वल टू कितना, eight, N is equal to eight given, और फाइंड क्या करना है हमें, ए एन, ठीक है। तो ए एन कैसे फाइंड करेंगे, तो मेरे पास फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला पता है आपको कि A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। फॉर्मूला आपको पता है A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो जो वैल्यू हमें गिवन है उनको हम पुट कर देंगे फॉर्मूले में। तो देखिए ए एन को ए एन, ए एन निकालना है तो ए एन को वैसे ही नोट कर लेना है, इज इक्वल टू ए क्या है सेवन, सेवन नोट करेंगे प्लस एन, अब एन हमें गिवन है, एन कितना एट, तो एन की जगह पे एट, माइनस है माइनस कर देंगे वन, इंटू डी कितना, डी यहाँ पे है थ्री, तो इंटू में थ्री होगा, ठीक। तो A N is equal to seven plus, यहाँ पे आपको क्या करना है कि eight minus one, eight minus one कितना हो जाएगा सेवन, और इंटू में कितना है थ्री, यहाँ तक समझ में आ गया। तो देखिए A N is equal to कितना हो जाएगा सेवन प्लस सेवन थ्री जा कितना ट्वेंटी वन होगा, और इनको जब ऐड करेंगे तो यहाँ से कितना आ गया ट्वेंटी एट, यानी जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर कितना आएगा ट्वेंटी एट।
कितना आ जाएगा भाई, 28। तो यहाँ पे ए एन कितना हमारा निकला, 28, तो यहाँ पे पुट कर दीजिए 28 निकल के आए, हमने अभी निकाला सॉल्व करके, ठीक है। अब इसी का सेकंड पार्ट देखिए, इसी का सेकंड पार्ट हम सॉल्व करेंगे। तो जो वैल्यू हमें गिवन है उसको नोट कर लेंगे, जो वैल्यू हमें गिवन है वो क्या करेंगे, उसको नोट करेंगे। तो ए गिवन है कितना, माइनस का 18, ठीक। डी गिवन है कितना, माइनस का 3, सॉरी ये वाला था ना, तो डी हमें गिवन नहीं है तो डी हमें फाइंड करना है, तो d is equal to question mark, ठीक। एन गिवन है कितना, 10, एन लिख लीजिए, तो एन इज इक्वल टू कितना, 10, एन इज इक्वल टू कितना बच्चा, 10, ठीक है। और ए एन कितना यहाँ पे गिवन है, तो ए एन की मैं बात करूँ, ए एन हमें गिवन है माइनस का 5, ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर इसी का सेकंड पार्ट हम सॉल्व कर रहे हैं, तो ए गिवन है माइनस एटीन, डी निकालना है हमें, और एन हमें गिवन है 10, और ए एन गिवन है यहाँ पे, क्या मैंने दूसरा लिख दिया, 0 0, ठीक है। मैंने क्या किया था कि इसका लिख दिया, ठीक है, 0, यहाँ पे देखिए 0, ये बात क्लियर हो गई। फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करेंगे, तो ए एन आपको पता है कि ए एन इज इक्वल टू होता है A plus N minus one into D. तो ए एन कितना है, 0 इज इक्वल टू ए कितना है, माइनस का 18 प्लस एन कितना था बच्चा, 10 और minus one into D. Find क्या करना है हमें, डी। आपको यहाँ पे कैसे सॉल्व करना है, तो माइनस का 18 इधर आएगा, प्लस का 18 हो जाएगा, यहाँ पे देख लेंगे, तो माइनस का 18 इधर आएगा, प्लस का 18 आ जाए हो जाएगा, ठीक, is equal to 10 minus 1 करेंगे 9 आ जाएगा, यहाँ से कितना आया नाइन डी, तो डी इज इक्वल टू कितना बच्चा, एटीन बाई नाइन, इसको कैंसिल करेंगे तो डी की वैल्यू कितनी आ गई, 2, डी इज इक्वल टू कितना आ गया, 2, डी इज इक्वल टू कितना आया, 2। तो यहाँ पे हम डी की वैल्यू लिख सकते हैं कितनी है, 2, तो यहाँ पे आप 2 पुट कर दीजिए, ठीक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसी का थर्ड पार्ट सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आप इतना नोट कर लीजिए, फिर आगे सॉल्व करते हैं। इसके बाद देखिए थर्ड पार्ट, इसी का थर्ड पार्ट देखेंगे, हमें फाइंड क्या करना है, A, A is equal to question mark, क्योंकि ए हमें निकालना है। फिर यहाँ पे देखेंगे डी कितना दिया हुआ है, तो डी है यहाँ पे कितना, माइनस थ्री, ठीक। उसके बाद एन कितना है, 18, एन कितना है, 18, ठीक। और ए एन कितना है यहाँ पे, यहाँ पे लिख दे रहे हैं A N is equal to minus का 5, ठीक है। थर्ड सॉल्व कर रहे हैं, ए फाइंड करना है हमें, ये थर्ड पार्ट है।
ठीक, फॉर्मूला लगा दीजिए वो भाई, वही अपना फॉर्मूला क्या, A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो जो वैल्यू हमें पता है उनको हम क्या करेंगे कि फॉर्मूले में पुट कर देते हैं। जैसे कि हमें ए निकालना है और डी एन ए एन ये सब पता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए एन कितना है, ए एन की मैं बात करूँ तो माइनस का five is equal to A find करना है तो ए को ऐसे ही लिख लीजिए, प्लस है प्लस कर दीजिए, एन, एन कितना था एटीन, माइनस फॉर्मूले में क्या है माइनस तो माइनस वन है वन, और डी कितना है बच्चा माइनस का थ्री, ठीक। माइनस का five is equal to A plus यहाँ पे कितना आ जाएगा एटीन माइनस वन करेंगे सेवनटीन, कितना आएगा बच्चा सेवनटीन, और इंटू में माइनस का थ्री, ठीक। तो माइनस का five is equal to A, ठीक, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और सेवनटीन थ्री जा कितना होता है बेटा फिफ्टी वन, तो माइनस का फिफ्टी वन, माइनस के फिफ्टी वन को हम अगर इधर लाए तो प्लस का हो जाएगा, तो माइनस का फाइव प्लस का fifty one is equal to A, ठीक है। फिफ्टी वन माइनस फाइव करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी सिक्स, यानी जो ए आएगा हमारा कितना आएगा बच्चा फोर्टी सिक्स, और ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं भाई थर्ड पार्ट सॉल्व कर रहे थे, ए इज इक्वल टू कितना आया forty six, A is equal to कितना आया फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये नोट कर लीजिए, फिर आगे सॉल्व करते हैं। आगे सॉल्व करेंगे हम क्वेश्चन नंबर इसी का फोर्थ, फर्स्ट का फोर्थ, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ए गिवन है माइनस का एटीन पॉइंट नाइन, डी गिवन है टू पॉइंट फाइव और एन फाइंड करना है और ए एन थ्री पॉइंट सिक्स गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमें गिवन है उसको नोट करेंगे। ए इज इक्वल टू कितना माइनस का एटीन पॉइंट नाइन, ये देखिए यहाँ पे गिवन है, और यहाँ पे डी देखिए तो डी इज इक्वल टू कितना, डी इज इक्वल टू यहाँ पे टू पॉइंट फाइव, ठीक। उसके बाद यहाँ पे एन, एन फाइंड करना है तो N is equal to question mark कर लेंगे, ठीक। ए एन, ए एन की वैल्यू कितनी, तो A N is equal to है थ्री पॉइंट सिक्स। फार्मूला अप्लाई करेंगे, A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो ए एन कितना है थ्री पॉइंट सिक्स, ए एन कितना है थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है, इज इक्वल टू ए कितना है माइनस का eighteen point nine plus N find करना है तो एन माइनस वन और डी कितना है यहाँ पे देखिए टू पॉइंट फाइव। सॉल्व करेंगे तो माइनस का एटीन पॉइंट नाइन इधर आएगा प्लस का हो जाएगा तो थ्री पॉइंट सिक्स प्लस एटीन पॉइंट नाइन और इसका इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा प्लस का टू पॉइंट फाइव एन माइनस का टू पॉइंट फाइव, ठीक। इनको ऐड कर दीजिए, ठीक।
ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 9 और 6 15 का 5, ठीक, 8 और 3 कितना हो जाएगा, 11 और एक कैरी 12, और यहाँ पे 1 और एक कैरी 2, ठीक। पॉइंट कितने डिजिट के बाद लगा है, 1, तो यहाँ पे 1 डिजिट के बाद पॉइंट कर देंगे, ठीक। आगे देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इज इक्वल टू, ठीक। आगे देखेंगे यहाँ पे इज इक्वल टू, फिर कितना है 2.5 एन माइनस का 2.5। यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है, यहाँ तक समझ में आया। हमने क्या किया है कि इसको ऐसे ही नोट कर लिया 3.6 को, और माइनस का 18 पॉइंट जो 9 था माइनस का था, इधर आया प्लस का हो गया, इज इक्वल टू, ठीक, 2.5 का अंदर मल्टीप्लाई कराया तो 2.5 एन बना जाके, और माइनस तो माइनस 2.5, ठीक। इनको ऐड कर दिया तो 22.5 आ गया, और बाकी सबको ऐसे ही नोट कर दिया। इसके बाद 2.5 को इधर ले आएंगे तो माइनस का इधर होगा प्लस का हो जाएगा, ठीक। तो two point twenty two point five और प्लस का 2.5 is equal to 2.5 N, इनको ऐड कर लेंगे तो यहाँ पे हम करके दिखा देते हैं, 5 2, ठीक, 10 हो जाएगा और यहाँ पे 5 2, यानी यहाँ से 25 मिल गया हमें, ठीक है। कितना आ गया यहाँ से 25, ठीक, पॉइंट के बाद 0 है तो कोई वो नहीं, ठीक। इज इक्वल टू कितना 2.5 एन। आगे देखिए कैसे करेंगे, ठीक। तो एन इज इक्वल टू कितना आ जाएगा two twenty five upon two point five, point हटेगा 0 आ जाएगा, ठीक है। तो कितने वन टाइम में जाएगा, यानी कि N is equal to 10 आ जाएगा। एन की वैल्यू कितनी आई 10, एन की वैल्यू आई 10 और ये इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे एन कितना आ गया 10, तो यहाँ पे 10 फिल कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, यानी जो फिफ्थ पार्ट इसका है, ठीक है। तो इतना नोट कर लीजिए। इसी का फिफ्थ पार्ट देखें यहाँ पे, तो ए क्या गिवन है लिख लेंगे, ए है 3.5, ठीक है, डी 0 है, डी कितना दिया हुआ है 0, ठीक, एन 105, ठीक है। इसके बाद देखिए ए एन फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है ए एन, फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो A N is equal to A कितना था यहाँ पे देखिएगा 3.5, 3.5 प्लस एन कितना था यहाँ पे, एन था यहाँ पे 105 माइनस 1 और डी कितना था 0। भाई इसका मल्टीप्लाई 0 से कर देंगे तो 0 बन जाएगा, ठीक। तो ए एन कितना आया यहाँ से 3.5, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कितना फिल करेंगे, 3.5। अब आगे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड का यहाँ पे फर्स्ट पार्ट हम सॉल्व करेंगे। ठीक, thirty term of the AP, AP क्या गिवन है, ten comma seven comma four dash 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 is. ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, A.P नोट कर लेते हैं। A.P, A.P क्या गिवन है, ten comma seven comma four dash dash dash. ठीक है, कौन सा टर्म हमें फाइंड करना है, थर्टी टर्म। ठीक, उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले ए फाइंड करेंगे और डी फाइंड करेंगे। तो ए यहाँ पे ए फर्स्ट टर्म होता है और फर्स्ट टर्म कितना है, 10, तो ए इज इक्वल टू कितना आ गया यहाँ पे 10। डी, डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस। डी कैसे फाइंड करेंगे, A two minus A one, A two क्या है सेवन और माइनस टेन, तो यहाँ से डी कितना आएगा, माइनस का थ्री। ठीक है, डी कितना आया, माइनस का थ्री। और हमें कौन सा टर्म फाइंड करना है, थर्टी टर्म, मतलब एन इज इक्वल टू यहाँ पे कितना है, थर्टी। ठीक, फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए, A N is equal to A plus N minus one into D. ठीक, तो हमें थर्टी टर्म निकालना है, तो एन की जगह पे कितना, thirty is equal to A कितना गिवन है, टेन प्लस यहाँ पे देखिए एन की जगह पे कितना आ जाएगा, thirty minus one into D कितना निकाला हमने, माइनस का थ्री। ठीक, इसके बाद देखिए A thirty is equal to ten plus कितना आ जाएगा यहाँ से ट्वेंटी नाइन इंटू माइनस का थ्री। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। आगे देखिए A thirty is equal to ten plus plus minus minus यहीं पे कर दे रहे हैं, ठीक, माइनस कर देंगे, इसका मल्टीप्लाई कर लीजिए। ठीक, तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा, एट्टी सेवन। ठीक, करके देख लीजिएगा एट्टी सेवन आएगा। आपको क्या करना है, टेन माइनस एट्टी सेवन करेंगे तो कितना, ए थर्टी कितना निकल के आएगा, माइनस का सेवेंटी सेवन, और ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट देखेंगे यहाँ पे, eleventh term of the AP. AP क्या गिवन है, माइनस का थ्री कॉमा माइनस का वन बाई टू माइनस का टू डेड डेड डैश इज. ठीक है, हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है, इलेवेंथ टर्म। इलेवेंथ टर्म कैसे फाइंड करेंगे, तो सबसे पहले हम A.P नोट करेंगे। A.P क्या गिवन है यहाँ पे, माइनस का थ्री कॉमा माइनस का one by two comma two dash dash. ठीक है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम ए फाइंड करेंगे, तो ए क्या होता है, फर्स्ट टर्म, ए कितना, माइनस का थ्री। कॉमन डिफरेंस निकालेंगे यहाँ पे, तो डी इज इक्वल टू कितना, A two minus A one. A two क्या है, माइनस का वन बाई टू, ठीक, माइनस फॉर्मूले में माइनस होता है, ए वन, ठीक, कितना आ गया, माइनस थ्री।
तो माइनस का one by two, minus minus plus का थ्री होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा अपॉन में टू, यहाँ से कितना फाइव बाई टू, डी कितना निकल के आया फाइव बाई टू, ठीक, डी कितना five by two. Eleventh term निकालने हैं, मतलब एन इज इक्वल टू कितना है, इलेवन है। फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए यहाँ पे, A N is equal to A plus N minus one into D का, तो हमें एन पता है, एन कितना है eleven, A eleven is equal to A कितना है माइनस का थ्री प्लस एन कितना है eleven minus one into D कितना है फाइव बाई टू, डी कितना है फाइव बाई टू, ठीक है। तो A eleven is equal to minus का थ्री प्लस कितना आ जाएगा यहाँ पे ten into five by two, cancel कर दीजिए, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक, कितना आ गया टू फाइव ज़ा टेन। तो A eleven is equal to minus का थ्री प्लस का फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव से थ्री माइनस करेंगे तो कितना आएगा, यानी A eleven is equal to twenty two. तो ट्वेंटी टू जो होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड बहुत अच्छे तरीके से बताया गया है और समझ में भी बहुत अच्छी तरीके से आ गया होगा। फिर भी अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछिएगा। आज की क्लास में हमने question number first, question number second को सॉल्व किया है और इसके आगे के क्वेश्चन हम अगली क्लास में सॉल्व करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for this class.